हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और आज हम पूरे जोश और होश के साथ एक न्यू क्लास लाए हैं आप लोग के लिए, ठीक है, जो कि आपका बहुत सारा डाउट क्लियर करने वाला है। आप लोग को यह समझ में नहीं आता होगा कि भाई नागपुरी का जो लिपि है ना, कहीं कैथी दे देता है तो कहीं देवनागरी दे देता है कि भाई पहले था कैथी, अभी है देवनागरी, और अब ब्राह्मी लिपि था, तो ये सब कैसे है, इसका आज डाउट क्लियर करने वाला है। और देवनागरी में कैसे लिखाता है, कैसे लिखते थे, ठीक ना, वो सब आज देखेंगे। कैथी कैसी भाषा होती है उसके बारे में भी जानेंगे, ब्राह्मी लिपि के बारे में जानेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है because ये क्लास धुआंधार धाकड़ क्लास होने वाले हैं आप लोग के लिए, ठीक है। Because इसमें आप जानने वाले हैं कौन सा देवनागरी, देवनागरी की उत्पत्ति कैसे हुई, कैथी, कैथी की उत्पत्ति कैसे हुई, और ब्राह्मी लिपि, यानी कि तीनों कहा जाता था कि पहले तीनों की भाषा है भाई, भाई जो लिपि है तीनों है, तो अब तीनों कैसे वो जानेंगे। सबसे पहले हम ये बताते हैं, लोगों को अपनी ख्वाहिश पूरा करने चाहता, चाहते हो ना भाई लोग, दोस्त, लोगों को अपने सपने मत बताओ, लोगों को अपने सपने मत बताओ, बस उन्हें पूरा करके दिखाओ। लोगों को अपने सपने मत बताओ, बस उन्हें पूरा करके दिखाओ, क्योंकि लोग सुनना कम और देखना ज़्यादा पसंद करते हैं। चलिए तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और डाउट क्लियर करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ नागपुरी लिखने या नागपुरी भाषा लिखने में किस चीज़ का देखिए लिपि है, यहाँ पढ़ते हैं ना कि नागपुरी लिपि का, ये हम रेड पेन कर लेते हैं, ठीक है। तो नागपुरी लिपि में क्या यूज करते हैं, नागपुरी पूर्व में यानी पहले में नागपुरी कविताएं जो लिखने में देवनागरी या kaithi lipi का उपयोग किया जाता है, ठीक है। वर्तमान में आमतौर पर क्या किया जाता है, देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, ठीक ना। तो हम आपसे ये बताना चाहते हैं ना कि देवनागरी की उत्पत्ति कैसे हुई और kaithi lipi कैसे आई, ये सब आज हम जानने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम देवनागरी से स्टार्ट करते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो subscribe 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 जरूर करें, ताकि और भी मुझे अच्छा लगे वीडियो, नया नया वीडियो लाने में, ठीक है। चलिए, देवनागरी जो है भारतीय उपमहाद्वीप में प्रयुक्त प्राचीन ब्राह्मी लिपि पर आधारित बाएं से दाएं आबूगीदा है। बाएं से दाएं लिखना क्या कहलाता है, आबूगीदा है, ठीक है। ब्राह्मी लिपि पर आधारित है। अब तो आप लोग समझ गए ना कि नागपुरी भाषा को ब्राह्मी लिपि का कहीं का क्वेश्चंस दे देता था। मैं भी जब 2017 में क्वेश्चन लगाया था तो मुझे याद है ब्राह्मी लिपि हम नहीं लगाए थे, हम गलत सेट मा-, मार के आ गए थे, देवनागरी नहीं दिया था, ब्राह्मी दे दिया था, ठीक है। ब्राह्मी पर ही तो आधारित है ना देवनागरी, ठीक ना। तब यहाँ देखिए, यानी कि देवनागरी भारतीय उपमहाद्वीप में प्रयुक्त प्राचीन ब्राह्मी लिपि पर आधारित बाएं से दाएं लिखने यानी कि आबूगीदा है, ठीक है, है ना। यह प्राचीन भारत से पहली बार चौथी शताब्दी जो है ना, चौथी शताब्दी से तक विकसित किया गया था। कब से कब तक? चौथी शताब्दी तक, ठीक है ना। और इसमें जो है अब आते हैं यहाँ सातवीं शताब्दी में, देखिए सातवीं शताब्दी से ईस्वी से, ठीक है, नियमित उपयोग में था यह, सातवीं शताब्दी में था नियमित नियमित उपयोग में देवनागरी लिपि में, जिसमें कितने चौदह, ठीक है, चौदह स्वर और तैंतीस व्यंजन सहित कुल कितना वर्ण थे? आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट। सैतालीस प्राथमिक वर्ण है, ठीक है। अब बताते हैं, दुनिया में चौथी सबसे व्यापक रूप से अपनाए जाने वाली लेखन प्रणाली है। ये आप नोट कर लीजिएगा कि दुनिया में चौथी सबसे व्यापक रूप में अपनाने वाली यह लेखन प्रणाली है, जिसका उपयोग कितना 120 से अधिक भाषाओं के लिए किया जा रहा है, ठीक है, 120 से अधिक भाषाओं के लिए किया जा रहा है। आपको ये सब हिंदी नहीं समझ में आ, आ रहा होगा तो ये सब सातवीं शताब्दी है ये वाला, और ये चौदह है वन फोर, ये आपका फोर्टी सेवन है, ये कितना कितना है ये थर्टी थ्री है, ठीक है, ये थर्टी थ्री है, तो ये सब समझ लेंगे, और ये फोर्टीन है, ये तो हो गया। चलिए नेक्स्ट, अब तो ये तो समझ में आ गया कि देवनागरी लिपि जो है किस पर आधारित है। यहाँ एक ही पॉइंट अच्छा देता है, एक दो पॉइंट, एक ये पॉइंट है कि दुनिया में चौथा सबसे व्यापक रूप से अपनाई जाने वाली लेखन प्रणाली है, ठीक है, और दूसरा है कि इसका जो उपयोग होता है वह 120 से अधिक भाषाओं के लिए किया जा रहा है, दूसरा पॉइंट। और तीसरा पॉइंट है कि ये जो देवनागरी लिपि है ना, ब्राह्मी लिपि पर आधारित है, ठीक ना। तो ये सब पॉइंट्स हैं। और देखिए ये जो चंदाज के द्वारा ये देवनागरी लिपि बताई गई है, जैसे अ आई छोटी ई बड़ी ई छोटी ऊ बड़ी ऊ री री, यही सब तो है। तो ये सब देवनागरी लिपि में ही आते हैं। देखिए क ख ग घ, ठीक ना, ये सब ही स्वर और व्यंजन छंदस फॉन्ट में है। कौन से? छंदस फॉन्ट में, और यही सब देवनागरी लिपि के भाग हैं, ठीक ना। चलिए थोड़ा सा और इसके बारे में हम लोग जान लें, है ना। देवनागरी लिपि जो है ना, देवनागरी लिपि में लिखी ऋग्वेद की पांडुलिपि, ठीक है ना, यानी पांडुलिपि में लिखी गई ऋग्वेद में कौन से? देवनागरी लिपि में। इस लिपि की शब्दावली भाषा के उच्चारण को दर्शाती है, ठीक ना, रोमन लिपि के विपरीत होती है। यहाँ एक फर्स्ट पॉइंट है कि देवनागरी लिपि कौन सी लिपि के विपरीत होती है, तो रोमन लिपि के। लिपि में अक्षर केस की कोई अवधारणा नहीं होती है, यानी कि देवनागरी लिपि में क्या नहीं होती है, अक्षर केस की, बाएं से दाएं लिखा जाता है, ये पॉइंट लिख लेंगे।
चौकोर रूपरेखा के भीतर सम्मिलित गोल आकृतियों के लिए एक दृढ़ प्राथमिकता है और एक क्षैतिज रेखा द्वारा पहचाना जा सकता है, जिसे शिरोरेखा कहते हैं या फिर रूप में जाना जाता है। शिरोरेखा किसे कहते हैं ये तो समझ में आ गया होगा, ठीक ना। अब देखिए, जो पूर्ण अक्षरों को शीर्ष के साथ चलती है, ठीक है, और एक सरसरी दृष्टि में देवनागरी लिपि अन्य भारतीय लिपियों जैसे पूर्व नागरी लिपि, गुरुमुखी लिपि से अलग दिखाई देती है। मतलब ये सबसे अलग है, लेकिन एक निकटतम अवलोकन से पता चलता है कि वे कोण और संरचनात्मक जोड़ को छोड़कर बहुत ही समान है। अब चलिए ज़्यादा नहीं, देवनागरी लिपि की कैसे उत्पत्ति हुई है ये हम लोग, और शब्द की कैसे उत्पत्ति हुई है ये हम लोग जान लें, ताकि आने वाले एग्जामों में अगर कहीं भी डीपली भी पूछ देना तो हम लोग गड़बड़ाए ना, because एक एक क्वेश्चन यहाँ मायने रखता है। हम आपको लिपि के अंदर इतना घुस कर क्यों बताएं, ठीक है, क्योंकि यह ज़रूरी है, ठीक ना। देवनागरी या नागरी नाम का प्रयोग क्यों प्रारंभ हुआ और इसका व्युत्पत्ति परक प्रवृत्ति निमित्त क्या था, और यह अब तक पूर्णतः निश्चित नहीं है, क्यों? तो ये सब सारे क्वेश्चंस पूछा गया है। तो प्रथम क्वेश्चंस का हम लोग सॉल्व करें कि नागर अपभ्रंश या गुजराती जो है नागर ब्राह्मणों से उसका संबंध बताया गया है। कहाँ? नागर जो अपभ्रंश या गुजराती नागर ब्राह्मणों से उसका संबंध बताया गया है, पर दृढ़ प्रमाण के अभाव में यह मत संदिग्ध है। संदिग्ध यानी कि अभी नहीं बताया गया है, शक में है, शंका में है। दक्षिण में इसका प्राचीन नाम नंदागिरी है, यानी कि दक्षिण भारत में इसका नाम क्या है देवनागरी का? नंदना, नंदिनागिरी, गरी, नंदिनागरी था। हो सकता है कि यह नंदी नागर का कोई स्थान सूचक हो और इस लिपि का उससे कुछ संबंध रहा हो, तो यह सब पुकारा जाता है। या फिर यह भी हो सकता है कि नागर जन इसमें लिखा करते थे, अतः नागरी अभिधान पड़ा, और जब संस्कृत के ग्रंथ भी इसमें लिखे जाने लगे तब देवनागरी कहा गया। ये सब बताया गया है कि ये हो सकता है, ठीक ना, ये ये कंफर्म नहीं है, लेकिन ये भी बात जानना है कि क्या हो सकता है। अब हम सांकेतिक चिन्हों या देवताओं की उपासना में प्रयुक्त त्रिकोण, चक्र या आदि संकेतों को देवनागर कहते हैं थे, ठीक है, पहले। और कालांतर में नाम के प्रथमाक्षरों का उनमें बोध होने लगा, ठीक ना। जिस लिपि में उनको स्थान मिला वह देवनागरी या फिर नागरी कही गई। इन सब पक्षों के मूल कल्पना का प्राधान्य या फिर निश्चयात्मक प्रमाण अनुपलब्ध है, ठीक है। अब चलिए रघुनाथ शाह के बारे में हम लोग जान लें, ताकि अच्छा, इनके बारे में जानना भी बहुत ज़रूरी है। रघुनाथ शाह 17वीं शताब्दी के नागवंश राजा थे। उनकी राजधानी नवरत्नगढ़ में थी। हम ये शॉर्टली पढ़ा रहे हैं, टाइम पास नहीं कर रहे हैं। नागपुरी भाषा के प्रख्यात कवि भी थे, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं तो लिख लेंगे। उन्होंने कई मंदिरों का निर्माण कराया, यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जगन्नाथ मंदिर 1682 ईस्वी में बना। इसी समय बोड़िया में मदन मोहन मंदिर का निर्माण हुआ। चूटिया में रघुनाथ शाह के सहयोग से ब्रह्मचारी ने सीताराम मंदिर का निर्माण कराया। कौन? ब्रह्मचारी, ठीक है। यानी कि शासन अवधि किसका कितना था? रघुनाथ शाह का 1665 से 1706 तक। पूर्ववर्ती राम शाह नाम था, उत्तरवर्ती यदुनाथ शाह, ठीक है। अब बात बताते हैं, उनके शासन के दौरान मेदिनी राय ने नवरत्नगढ़ दोईसा पर आक्रमण किया था। मेदिनी राय कहाँ के राजा थे? ठीक है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखो सब्सक्राइब बहुत ही कम हो रहा है, इसको अधिक से अधिक बढ़ाएं, शेयर करें वीडियो को, अच्छा लगे लाइक करें। तो इसके पहले हम आपको बता दें कि कैथी भाषा की ओर आपको ले चलते हैं कि कैथी कैसे उत्पन्न हुई और कैथी का मतलब क्या होता है। बस हम लोग बोल देते हैं कि पहले नागपुरी में कैथी भाषा का यूज़ होता था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों, ठीक है। जाना तो पड़ेगा, आपको वीडियो देखने का मन करा या ना करा हो, इसको देखना बहुत ही ज़रूरी है कि ये कहाँ से आया, क्यों उत्पन्न हुआ। देखिए भाई, कैथी भाषा कैसे लिखा जाता था, समझ में आ रहा है कछू? अरे भाई मुझे तो ना समझ में आ रहा है, अगर आपको आए ना तो इसको थोड़ा मुझे कमेंट सेक्शन में बता देंगे, ठीक है। तो कैथी भाषा फ थ नहीं है, ये वाला नहीं है, ठीक ना, ऊपर वाला है। ये सब वॉवेल्स में देखिए का का लिखल है, ठीक ना। ये सब फ प ये सब कुछ कुछ समझ में आ रहा है, लेकिन सब फिर हवा हवाई जा रहा है। तो कैथी भाषा अगर पढ़ना सीखना हो तो कैथी भाषा का क्लास है, उसको देख लेंगे। कैथी एक ऐतिहासिक लिपि है। कैथी क्या है? ऐतिहासिक लिपि है, हमेशा याद रखिएगा, पॉइंट बी नोटेड, ठीक है। जो मध्यकालीन भारत में प्रमुख रूप से उत्तर पूर्व और उत्तर भारत में काफ़ी बृहद रूप से प्रयोग की जाती थी। खासकर आज के उत्तर प्रदेश और बिहार के क्षेत्रों में इस लिपि को वैधानिक और प्रशासनिक कार्य में किए जाने के भी प्रमाण पाए जाते हैं, ठीक है। कैथी या फिर कायस्थी के नाम से जाना जाता है। कैथी कौन से भाषा में नाम से जाना जाता है? तो ये पॉइंट नोट कर लेंगे। कैथी को क्या चीज़ से नाम से जाना जाता है, क्या कौन सा नाम से? तो कैथी या फिर कायस्थी के नाम से भी जाना जाता था। पूर्ववर्ती उत्तर पश्चिम प्रांत जो मिथिला, बंगाल हो गया, उड़ीसा और अवध में भी इसका प्रयोग कुछ खासकर न्यायिक, प्रशासनिक एवं निजी आंकड़ों के संग्रहण में किया जाता था, ठीक है। अब इसकी उत्पत्ति कैसे हुई? तो कैथी की उत्पत्ति कायस्थ शब्द से हुई है, जो उत्तर भारत का जो उत्तर भारत का एक सामाजिक समूह हिंदू जाति है, ठीक है। इन्हीं के द्वारा मुख्य रूप से व्यापार संबंधी ब्यौरा को सुरक्षित रहने के लिए सबसे पहले इस लिपि का प्रयोग किया गया था। यानी कि कैथी, ये तो हम लोग को बात नहीं पता थी कि ये कायस्थ शब्द से उत्पन्न हुई है। पढ़ने के बहुत फायदे हैं। आप लोग लगता है क्या पढ़ा रहे हैं सर, कैथी देवनागरी, ये तब तो हम जानते ही हैं कि नागपुरी में लिखा जाता है, लेकिन भाई बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो अंदर घुसा के पूछ देते हैं, तो बोले ये तो syllabus में था ही नहीं, ये भी एक क्वेश्चन पूछ दिया। तो पढ़ना पड़ेगा जी, पढ़ना पड़ेगा और आप ही पढ़िएगा, ठीक ना। अब पढ़िएगा तभी होगा। तो एक क्वेश्चन गलत हुआ ना तो 5060 से नीचे आ जाइएगा। ऑनलाइन का ज़माना आ गया है, ऑफलाइन वाला नहीं है, ठीक ना। तो ये किस लिए मुख्य रूप से इसका किस लिए उपयोग किया जाता था, तो व्यापार संबंधी ब्यौरा को सुरक्षित रहने के लिए। ये भी पॉइंट याद रखेंगे, ठीक ना। और कायस्थ समुदाय का पुराना रजवाड़ों एवं ब्रिटिश औपनिवेशिक शासकों में काफ़ी नज़दीक रिश्ता रहा है। ये उनके यहाँ विभिन्न प्रकार के आंकड़ों का प्रबंधन एवं भंडारण करने के लिए नियुक्त किए जाते थे, ठीक है। कहाँ नियुक्त किए जाते थे? प्रबंधन और भंडारण करने के लिए नियुक्त किए जाते थे इस प्रकार के आंकड़ों को, ठीक है। कायस्थ द्वारा प्रयुक्त इस लिपि को बाद में कैथी के नाम से जाने लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब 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 सब्सक्राइब, ठीक है। बार बार बोलेंगे सब्सक्राइब कीजिए। आपको अगर 95% से ज़्यादा क्वेश्चंस आंसर लैंग्वेज पेपर में हिट करना है then तो आप ad Jharkhand classes ज्वाइन करें और फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन करें on YouTube. Total class available है। नोट्स बनाना चाहते हैं नोट्स बनाइए, pdf खरीदना चाहते हैं pdf खरीदिए, और pdf खरीदने के लिए आप मैसेज या फिर कॉल कर सकते हैं 8863884281। कैसा लगा वीडियो आपको? धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video. और टुडेज आप देवनागरी और कैथी के बारे में पूरा जान गए हैं, ठीक है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।